मैं टीचमेंट पर ऑनलाइन क्लासेस क्यों लेती हूँ? भला क्यों ना लूँ? यह इंडिया का एक लौता प्लाटफॉर्म है जो 100% फ्री है बिना किसी लिमिट के और नई शुरुबात करने के लिए इससे बहतर और क्या होगा? बस एक स्मार्टपोन चाहिए और सुहानी श अब आट गंटे नव गंटे ग्यारा घंटे लगते थे। अब आप दो गंटे में आते हैं सतकरी जी बैठे सुप्रिया बैठी यहां आप कितने घंटे में आती हैं के अब शायद उस समय सुप्रिया जी चोटी ऐंगी पवार साझ थें। उस समय मुंबै पुना में governor में ह मैं आपको पुछता हूं कि जब आपको 11 गंटे के बज़े अगर दो गंटे में आएंगे तो आपका डीजल नहीं बचेगा आपका टैम नहीं बचेगा तो उसका सेविंग है तो टोल दीजिए और इसलिए आप पुछ भी करिते हैं सरकार के पास पैसे महीं है जब तक आपक कारेक्रम क्यों नहीं लिया अगर मानसिंग में कारेक्रम लिया है तो पैसा देना पड़ेगा फुकत में तो रामलीला वहीदान पर वहाई किसे मपाना कि एक पैंडल लालो लॉप कमयर लगा और बैटो जब तुमको वहाँ वहां फुकत में हैं और आपको अच्छे जगन बैठना है एर कंडिशन में बैठना अच्छी केर चाहिए तो पैसे देने पड़ेंगे फुकट में कैसे होगा अब सरकार के पास पैसे नहीं है सरकार कोई भी पार्टी किया कि देखो सोशालिस्ट कम्यूनिस्ट और कैपिटिलिस्ट तीनों तिंकिंग के आदर रहादर ने बुला हैं सिंग बैठे यहां जौर्ट फंडांडिस को मैं अपने जीवन अपना आइकॉन मानता हूं डॉक्टर लुईया जी को मैं परफ़ पर चुका हूं और मैं यह मानता कि जो दे सकता उससे लो और जो गरीब लोग विलेश कनेक्टिटी प्रदान मंत्री ग्राम सब्सक्राइब को अगर बड़े शहर के दिल्ली का दिंग रोड 15,000 करोड का अगर मैं अपने बजट से बनाऊंगा तो हिमाचल पदेश में अहरूना चल मिगाले त्रिपुरा मे टोल मिलता हूं वा रोड के लिए पैसा कहां से आएगा अगर नॉर शीस में में दो लाक करोड खर्चा करना चाहता हूं तो मैं दिल्ली में जो काम एन जो राज्य कमजोर है उनको जादा पैसे देना जो धन्वा ने वहां से इकत्ता करना इसमें क्या गलत है मुलायम सिंग जी कहेंगे कि समाजवादी ठीकिंग तो यही है जो दे सकता उससे लो और जो गरीब है उसको दो